नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी ले लेंगे जो कि कनाडा से सामने आ रही है। जो लोग भी कनाडा के लिए ट्रैवल करके जाने वाले हैं, आपको बता दें कि कनाडा की गवर्नमेंट की तरफ से एक अच्छी खबर सामने आ रही है कि 1 अप्रैल के बाद जो लोग भी भारत से कनाडा के लिए ट्रैवल करेंगे, अब उन सभी लोगों को कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट साथ में लेकर जाने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर इसकी जानकारी जो है पहले से भी सामने आ रही थी, लेकिन अब यहाँ पर ये कंफर्म हो चुका है कि कनाडा की गवर्नमेंट के द्वारा अब 1 अप्रैल से कोरोना वायरस टेस्ट के नियम को ख़त्म किया जा रहा है। जो लोग भी फुली वैक्सीनेटेड हैं, अब वो सभी लोग कनाडा में बिना कोरोना वायरस नेगेटिव रिपोर्ट के ट्रैवल करके जा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगली बड़ी खबर यहाँ पर Netherlands को लेकर सामने आ रही है। Netherlands की गवर्नमेंट की तरफ से एक बड़ी अनाउंसमेंट की गई है कि 23 मार्च के बाद वो ट्रैवल के सभी रिस्ट्रिक्शन को ख़त्म कर रहे हैं। Netherlands की गवर्नमेंट के द्वारा जो अनाउंसमेंट किया गया है उसके अनुसार जितने भी यूरोपियन यूनियन से यदि कोई भी पैसेंजर्स यदि Netherlands में ट्रैवल करके जाता है तो अब उसको कोई भी वैक्सीन का प्रूफ या फिर कोरोना वायरस का रिपोर्ट साथ में लेकर जाने की ज़रूरत नहीं है। अब वो बिना किसी वैक्सीन प्रूफ या फिर कोरोना वायरस रिपोर्ट के आसानी से Netherlands में ट्रैवल करके जा सकता है। इसके साथ साथ Netherlands की गवर्नमेंट ने यह भी बोला है कि नॉन यूरोपियन यूनियन के लोग भी अब Netherlands में आसानी से ट्रैवल करके आ सकते हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट यहाँ पर अमेरिकन एयरलाइंस से सामने रही है। अमेरिकन एयरलाइंस ने यहाँ पर जानकारी शेयर करी है कि अब वो फ्लाइट में फिर दोबारा से अल्कोहल की सर्विसेज को शुरू कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर इससे पहले अमेरिकन एयरलाइंस और भी दूसरी एयरलाइंस कंपनियों ने अल्कोहल के सेल को बंद कर दिया था पेंडेमिक के आने के बाद। अब यहाँ पर अल्कोहल सेल को फिर दोबारा से चालू किया जा रहा है और अमेरिकन एयरलाइंस ने यहाँ पर जानकारी शेयर करी है कि 18 अप्रैल के बाद जो लोग भी अमेरिकन एयरलाइंस की फ़्लाइटों से ट्रैवल करेंगे, अब उन सभी लोगों को फ़्लाइट में अल्कोहल भी दिया जाएगा। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर यहाँ पर न्यूजीलैंड को लेकर सामने रही है। बहुत सारे लोग यहाँ पर न्यूजीलैंड को लेकर सवाल पूछ रहे थे कि न्यूजीलैंड अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को कब ओपन करेगा। सो यहाँ पर अच्छी खबर सामने आ रही है कि न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट जो है 1 मई से अब अमेरिकन टूरिस्ट लोगों के लिए अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को ओपन करने जा रहा है। जो लोग भी अमेरिका से न्यूजीलैंड के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं वो सभी लोग अब 1 मई के बाद ट्रैवल करके जा सकते हैं। ऐसी खबर यहाँ पर सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि इससे पहले न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट के द्वारा पिछले 2 सालों से अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को पूरी तरीके से बंद रखा गया था, लेकिन अब ऐसी खबरें सामने आ रही है कि मई महीने से अमेरिकन सिटीजन, इसके साथ साथ यूके के लोगों को, कनाडा के लोगों को और यूरोपियन यूनियन के लोग भी अब न्यूजीलैंड में ट्रैवल करके जा पाएंगे।
फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और एक और बड़ी खबर यहाँ पर साउथ अफ्रीका से सामने आ रही है। जो लोग भी साउथ अफ्रीका के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं उनके लिए ये काफ़ी अच्छी खबर है कि साउथ अफ्रीका की गवर्नमेंट अब बहुत ही जल्दी ई वीज़ा की फैसिलिटी सभी भारतीयों के लिए ओपन करने जा रही है। इससे पहले साउथ अफ्रीका की गवर्नमेंट के द्वारा भी पेंडेमिक आने के बाद इस सर्विस को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब क्योंकि कोरोना वायरस कंट्रोल में आ रहा है और दुनिया के दूसरे देशों में कोरोना वायरस अब कम होना शुरू हो गया है, जिसके बाद अब साउथ अफ्रीका की गवर्नमेंट जो है ई वीज़ा की सर्विसेज भारतीयों के लिए ओपन करने जा रही है। मौजूदा समय में साउथ अफ्रीका ट्रैवल करने के लिए कई सारी एयरलाइंस कंपनियां उपलब्ध है, जिसमें भारतीय पैसेंजर जो हैं अमीरात, कतर, इसके अलावा Ethiopian Airlines, Air Arabia, Kenya Airways या फिर एयर मॉरिशस, इन सभी एयरलाइंस कंपनियों से ट्रैवल करके जा रहे हैं। फ्रेंड्स, एक और बड़ी खबर यहाँ पर चाइना को लेकर भी जान लेते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि चाइना में लगातार कोरोना वायरस के केसेस की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन इसके बावजूद भी भारत सरकार जो है वो चाइनीज़ गवर्नमेंट से बातचीत कर रही है ताकि चाइनीज़ गवर्नमेंट जो है भारतीय स्टूडेंट्स के लिए अपनी फ़्लाइटों को ओपन कर दे। बहुत सारे भारतीय स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि चाइना से भारत आ चुके हैं, लेकिन अभी तक उनके लिए फ़्लाइटें चालू नहीं हो पाई हैं कि वो चाइना में वापस जा सकें और अपने स्टडीज़ को पूरा कर सके। इसको लेकर यहाँ पर भारत का विदेश मंत्रालय जो है वो चाइनीज़ गवर्नमेंट से बातचीत करने में लगा हुआ है ताकि चाइनीज़ गवर्नमेंट के द्वारा भारतीय स्टूडेंट्स के लिए फ़्लाइटों को ओपन कराया जा सके। फ़िलहाल के लिए अभी तक चाइनीज़ गवर्नमेंट की तरफ से इसके ऊपर कोई भी जानकारी सामने नहीं आ पाई है कि भारत और चाइना के बीच में फ़्लाइटें कब से चालू हो पाएंगी। इसके अलावा फ्रेंड्स, एक और अपडेट यहाँ पर वियतनाम को लेकर भी जान लेते हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पर वियतनाम को लेकर सवाल पूछ रहे थे, तो आपको बताना चाहेंगे कि वियतनाम की गवर्नमेंट भी अब अपने सभी ट्रैवलर लोगों के लिए क्वारंटीन के नियमों को ख़त्म करने जा रही है। जो लोग भी वियतनाम में ट्रैवल करना चाहते हैं अब वो सभी लोग ट्रैवल कर सकते हैं। यहाँ पर वियतनाम की गवर्नमेंट जो है पूरे दो सालों के बाद अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को ओपन कर रही है और यदि आप फुली वैक्सीनेटेड हैं तो अब आप वियतनाम में ट्रैवल करके जा सकते हैं। फ़िलहाल के लिए इस समय भारत और वियतनाम के बीच में सीधी उड़ानें उपलब्ध नहीं हैं। यदि आप वियतनाम ट्रैवल करना चाहते हैं तो आप इनडायरेक्ट रूट के माध्यम से ट्रैवल कर सकते हैं। इसकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने ट्रैवल एजेंट या फिर अपनी एयरलाइंस कंपनी से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगली खबर यहाँ पर इंडिगो एयरलाइंस से सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि इंडिगो एयरलाइंस ने यहाँ पर जानकारी शेयर करी है कि उन्होंने ऑपरेशन गंगा मिशन के तहत यूक्रेन से तकरीबन सात हज़ार छः सौ उनतीस भारतीय स्टूडेंट्स को वहां से निकालने में मदद करी है। आपको बता दें कि इंडिगो एयरलाइंस के अलावा स्पाइसजेट और एयर इंडिया, ये सभी एयरलाइंस कंपनियों ने अपनी इवैक्यूएशन फ़्लाइटों को ऑपरेट किया था ताकि यूक्रेन में फंसे हुए भारतीय लोगों को वहां से निकाला जा सके। आपको बता दें कि इस मिशन के तहत तेईस हज़ार से अधिक भारतीयों को यूक्रेन से अब तक भारत सरकार निकाल चुकी है।
फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट यहाँ पर चेन्नई एयरपोर्ट से जान लेते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि चेन्नई एयरपोर्ट जो है पूरे दो सालों के बाद अब 100 परसेंट कैपेसिटी पर ऑपरेट होने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो खबर सामने आ रही है उसके अनुसार चेन्नई एयरपोर्ट जो है अब पूरी तैयारियां कर चुका है ताकि वहां से अब नॉर्मल बेसिस पर इंटरनेशनल फ़्लाइटें ऑपरेट हो सके। इस समय चेन्नई एयरपोर्ट पर रोज़ाना बेसिस पर तकरीबन दस हज़ार पैसेंजर्स ट्रैवल कर रहे हैं और यहाँ पर चेन्नई एयरपोर्ट का टारगेट है कि एक बार जब नॉर्मल इंटरनेशनल फ़्लाइटें चालू हो जाती है सत्ताईस मार्च के बाद, तो वहाँ से कम से कम पंद्रह से बीस हज़ार पैसेंजर्स डेली बेसिस पर ट्रैवल कर पाएँ। इसके लिए यहाँ पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से एक हाई लेवल मीटिंग कराई गई है और यहाँ पर चेन्नई एयरपोर्ट से अब नॉर्मल इंटरनेशनल फ़्लाइटें चालू हो पाएँ, इसके लिए यहाँ पर पूरी तैयारियाँ की जा रही है। फ्रेंड्स, अगली अपडेट यहाँ पर जो सामने आ रही है वो मुंबई एयरपोर्ट से आ रही है। आपको बता दें कि अमीरात एयरलाइंस के द्वारा मुंबई एयरपोर्ट पर अब ए थ्री एट जीरो एयरक्राफ्ट से उड़ानें चालू कर दी गई है। आपको बता दें कि सत्रह मार्च यानी कि बीते कल अमीरात एयरलाइंस के द्वारा ए थ्री एट जीरो एयरक्राफ्ट से अपनी पहली फ़्लाइट को ऑपरेट कराया गया है। इससे पहले भी अमीरात एयरलाइंस अपनी रेगुलर फ़्लाइटों को ऑपरेट करती हुई आ रही है और ये पहली बार है जब अमीरात एयरलाइंस जो है अपनी ए थ्री एट जीरो एयरक्राफ्ट से भी उड़ानें चालू कर चुकी है। आपको बता दें कि अमीरात एयरलाइंस के अलावा सिंगापुर एयरलाइंस भी अपनी ए थ्री एट जीरो एयरक्राफ्ट से भारत में अपनी फ़्लाइटों को चालू कर चुकी है। फ्रेंड्स, अगली और आखिरी अपडेट यहाँ पर भारत के हेल्थ मिनिस्टर की तरफ से सामने आई है। यहाँ पर भारत के हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया की तरफ से ये जानकारी शेयर करके बताई जा रही है कि वो इस समय कोरोना वायरस के केसेस की जीनोम सीक्वेंसिंग काफ़ी बड़े लेवल पर कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर उनका कहना है कि इस समय यूरोप और एशिया के कई सारे देश ऐसे हैं जहाँ पर फिर दोबारा से कोरोना वायरस के केसेस बढ़ते हुए पाए गए हैं और यहाँ पर इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि कोरोना वायरस का नया वेरिएंट भी सामने आ सकता है। इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर भारत के हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया की तरफ से ये बताया गया है कि जितने भी इस समय कोरोना वायरस के नए केसेस सामने आ रहे हैं उसमें यहाँ पर भारत सरकार जो है जीनोम सीक्वेंसिंग के माध्यम से ये पता कर रही है कि कौन सा वेरिएंट है और इनमें से कोई नया वेरिएंट तो नहीं आ रहा है, ताकि यहाँ पर भारत सरकार पहले से ही अपनी पूरी तैयारियाँ कर सके। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। ऐसी और खबरों को रेगुलर बेसिस पर यदि आपको जानना है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।